अक्सर यूपी पुलिस पर लोग सवाल उनके काम पर उठाते हैं लेकिन देवरिया से कैसी तस्वीर सामने आई है जिसे देखकर आप भी बोलेंगे वा सिपाही सहववा ये है सिपाही अभिनौकुमार यादो इनकी दिलेरी देखकर आप भी इनकी तारीफ करने से अपने आ कनोज या गाली गलौज करने लगें जुसपात की जानकारी किर्णदेवी के पती मनोज को हुई फिर क्या था मनोज और भिस्म के बीच विवाद हो गया और विवाद इतना बढ़ गया कि भिस्म और उनके बेटे ने मनोज को चाकू मार दिया चाकू लगने के बाद में कोहराम मच गया और इससी जयानकारी पुलिस को हुई वहीं पुलिस जब दोनों आरोपοιों को गिर्फतार करने के लिए पॉँची तो इससी जयानकारी इलाके के लोगों को भी हो गई फिर कया था बेकाबु भीडे ने भिजमर उसके बेटे पर अटैक कर दिया क्योंकि पुलिस की गाड़ी 100 मिटर दूर खड़ी थी इसलिए भीड से आरोपियों को निकाल ले जाना किसी चैलेंज से कम नहीं था लेकिन इस भीड से दोनों आरोपियों को बचाते हुए सिपाही अभिनों कुमार यादों ने इस थाही सलामत उन्हें जीब तक पहुचा दिया हाला कि इस घटना पर मिर्तक की पत्नी का कहना है कि वो सरकार से नया चाहती हैं सुनी उनकी पत्नी ने क्या कहा गाजीपूर की शाहती है शाधी हो इंगेजमेंट हो बड़े पार्टी मैरेज एनवर्सरी या किट्टी पार्टी या हो कोई मीटी आपके पार्टी में भरते जांग अत्याधुनिक सुक्सुधाओं के साथ तीन बेंकिटर लजीज वेंजन से संपत शांदार रेस्टूरेट आपके पार्टी में चार चान लगाने के लिए बड़ा सा लॉन और पार्किंग की सुईधा जरूर पता रहे है तो होटल ग्रैंड पैलेस चुंगी हीरो एजेंटी के सामने लंका गाजिका